जय हिंद स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। चलिए, तो आप लोगों का जो लगातार डिमांड था जो सर व्यावसायिक अर्थशास्त्र एवं पर्यावरण business economics and environment का वीडियो अपलोड कीजिए, तो आज से लगातार इस विषय का वीडियो अपलोड होगा। इसमें ऑब्जेक्टिव भी होगा और सब्जेक्टिव भी होगा, ताकि आप लोगों का एग्जाम अच्छा हो और एग्जाम में अच्छा मार्क्स आए। आप लोगों का प्रिपरेशन ठीक ठाक होगा, बहुत अच्छा नहीं होगा ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप लोग स्टार्टिंग में कंफ्यूज थे जो विषय क्या होगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स में कंफ्यूजन था विषय को लेकर। तो अब एग्जाम आ, आ गया है, एडमिट कार्ड पे सब्जेक्ट का नाम आपने देखा, तब उसका प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो जो भी कमी है हम पूरा करने का प्रयास करेंगे जो आपका पूरा हो जाए, ठीक है। और इसके बाद जो सेमेस्टर टू होगा उसका सिलेबस जैसे ही एग्जाम खत्म होगा आप लोगों का, हम सेमेस्टर टू का सिलेबस अपलोड कर देंगे। जो भी आपका क्वायरीज होगा वो भी आपको हम बताएंगे। आप लोगों को कोई भी असुविधा हो उसके समाधान के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप हम बना देते हैं, जिस ग्रुप में आप लोग अगर चाहें तो जुड़ सकते हैं और अपने समस्याओं को रखेंगे ताकि उसका समाधान किया जा सके। तो चलिए, पहला जो चैप्टर है व्यावसायिक अर्थशास्त्र, अर्थ प्रकृति एवं क्षेत्र, उससे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स जो हो सकते हैं वो हम करते हैं। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो और अच्छा लगता हो मेरा वीडियो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कर दें। चलिए, पहला प्रश्न है, यह परिभाषा व्यावसायिक अर्थशास्त्र में व्यावसायिक परिस्थितियों का विश्लेषण करने के लिए अर्थशास्त्रीय विचार पद्धति का उपयोग किया जाता है, किसकी है, किसने कहा? जो व्यावसायिक अर्थशास्त्र में व्यावसायिक परिस्थितियों का विश्लेषण करने के लिए अर्थशास्त्रीय विचार पद्धति का उपयोग किया जाता है। तो यह जो कथन है, यह कथन है किसका? देखिए option A B C D करके दिया हुआ है, आप लोगों को इन चार में से एक ही ऑप्शन चुनना है जो सही होगा। तो यह कथन है मैकनेयर व मैरियम का, ठीक है, मैकनेयर व मैरियम ने कहा है जो व्यावसायिक अर्थशास्त्र में व्यावसायिक परिस्थितियों का विश्लेषण करने के लिए अर्थशास्त्रीय विचार पद्धति का उपयोग किया जाता है। अगला है economic theory and operations analysis के लेखक है, ठीक है, बुक का नाम है economics theory and operations analysis, इसका जो लेखक है वह है बामोल। बामोल ने लिखा है economics theory and operations analysis. चलिए, तीसरा प्रश्न है, व्यावसायिक अर्थशास्त्र को कहा जाता है, व्यावसायिक अर्थशास्त्र को क्या कहा जाता है, ठीक है, ये समझिए। तो व्यावसायिक अर्थशास्त्र को इसमें लिखा हुआ है फॉर्म का सिद्धांत, और दूसरा है उद्यम का अर्थशास्त्र, व्यावसायिक प्रबंध का अर्थशास्त्र। तो इसमें से तीनों में से कोई इसका राइट आंसर नहीं है, इसलिए यहां पे हो जाएगा इनमें से कोई नहीं।
चौथा प्रश्न है, व्यावसायिक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है। ऑप्शन ए मांग विश्लेषण, ऑप्शन बी उत्पादन एवं लागत विश्लेषण, ऑप्शन सी पूंजी प्रबंध। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा उपर्युक्त सभी। व्यावसायिक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में मांग विश्लेषण को, पूंजी प्रबंध को और उत्पादन एवं लागत विश्लेषण को शामिल किया जाता है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? उपर्युक्त में से सब। ठीक है, चलिए अगला है, किसने व्यावसायिक अर्थशास्त्र को आर्थिक सिद्धांत का व्यवहारिक व्यवहार के साथ एकीकरण की संज्ञा दी है? किसने, यानी कि कौन से विद्वान ने व्यावसायिक अर्थशास्त्र को आर्थिक सिद्धांत का व्यावसायिक व्यवहार के साथ एकीकरण की संज्ञा दी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा स्पेंसर तथा सिगलीमैन ने। क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है, स्पेंसर तथा सिगलीमैन ने व्यावसायिक अर्थशास्त्र को किसकी संज्ञा दिया गया है? तो आर्थिक सिद्धांत का व्यावसायिक व्यवहार। ठीक है, आर्थिक सिद्धांत का व्यावसायिक व्यवहार के साथ संज्ञा। ठीक है, चलिए अगला जो चैप्टर है दूसरा, वो चैप्टर है व्यावसायिक अर्थशास्त्री कार्य एवं कर्तव्य। व्यावसायिक अर्थशास्त्री कार्य एवं कर्तव्य। इसका पहला प्रश्न है, व्यावसायिक अर्थशास्त्री के कार्यों को बांटा गया, यानी कि व्यावसायिक अर्थशास्त्री जो होते हैं उनके कामों को कितने भागों में बांटा गया, कितने स्तरों पर बांटा गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दो स्तरों पर। व्यावसायिक अर्थशास्त्री के कार्यों को दो स्तरों पर बांटा गया है। अगला है, प्रत्यक्ष ज्ञान में निर्णय लेने में निम्न कार्य करना होता है। प्रत्यक्ष ज्ञान में निर्णय लेने में निम्न कार्य करना होता है, वह कार्य कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा समस्या की जानकारी करना। प्रत्यक्ष ज्ञान में निर्णय लेने के लिए जो काम करना पड़ता है वो है समस्या की जानकारी करना, समस्या के बारे में जानना। जब तक हम समस्या को जानेंगे नहीं तब तक हम कोई भी निर्णय नहीं ले सकते हैं। चलिए अगला है, विकसित विचारों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला है, तथ्य प्राप्त किए जाते हैं, तथ्यों का संकलन होता है, तथ्यों का अन्वेषण होता है, रुकावटों का ज्ञान होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, तथ्यों का अन्वेषण। विकसित विचारों के संबंध में तथ्यों का क्या होता है? अन्वेषण होता है। तथ्यों का क्या होता है? अन्वेषण होता है। चलिए अगला प्रश्न है, व्यावसायिक अर्थशास्त्री के विशिष्ट कार्य क्या है? रुकावटें दूर करना, समन्वय करना, तथ्यों का अन्वेषण होता है, प्रशासन कार्य करना। इन चारों काम में से व्यावसायिक अर्थशास्त्री का मुख्य काम क्या होता है? तो व्यावसायिक अर्थशास्त्री का जो विशिष्ट कार्य होता है वो होता है प्रशासनिक कार्य करना, यानी कि प्रशासन का कार्य करना। पांचवा प्रश्न है, कार्यात्मक कार्यात्मक निर्णयों में आते हैं। कार्यात्मक निर्णय में कौन कौन काम आते हैं? जैसे दैनिक निर्णय, मासिक निर्णय, साप्ताहिक निर्णय और वार्षिक निर्णय। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दैनिक निर्णय। कार्यात्मक निर्णयों में दैनिक निर्णय आते हैं। कार्यात्मक निर्णय में कौन से निर्णय आते हैं? दैनिक निर्णय आते हैं। अगला है, व्यावसायिक अर्थशास्त्री के कर्तव्यों में क्या आते हैं? व्यावसायिक अर्थशास्त्री के कर्तव्यों में उद्देश्यों का निर्धारण आते हैं। व्यावसायिक अर्थशास्त्री के कर्तव्यों में क्या आते हैं? तो उद्देश्यों का निर्धारण, उद्देश्यों का निर्धारण, उद्देश्यों का निर्धारण किसमें आते हैं? तो व्यावसायिक अर्थशास्त्री के कर्तव्यों में। चलिए तो हम लोग बढ़ते हैं अब तीसरे अध्याय की ओर। कौन से अध्याय की ओर? तीसरे अध्याय की ओर अब हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, तीसरा अध्याय का नाम अगर मैं आप लोगों को बता दूं तो तीसरा अध्याय मांग एवं मांग का नियम। इस वीडियो में पूरे किताब का जो भी vvi objectives होंगे सब के सब आप लोगों के सामने हम प्रस्तुत करेंगे। पहला है मांग में सम्मिलित होता है। मांग में क्या सम्मिलित होता है? तो मांग में सम्मिलित होता है वस्तु की प्रभावी इच्छा, ये भी बिल्कुल कथन सही है। दूसरा, साधन की उपलब्धता, ये भी सही है। और तीसरा है वस्तु को खरीदने के लिए साधनों को व्यय करने की तत्परता। तो तीनों के तीनों जो स्टेटमेंट है वो सही है, इसलिए इसमें आप लोग उपर्युक्त सभी आंसर दे दीजिएगा। मांग में क्या-क्या सम्मिलित होते हैं? तो मांग में सम्मिलित होते हैं वस्तु की प्रभावी इच्छा, यानी कि वो वस्तु खरीदने के लिए आपका मन होना चाहिए, आपका इच्छा होना चाहिए। फिर उस वस्तु को खरीदने के लिए इच्छा तो है लेकिन साधन भी होना चाहिए, और साधनों को व्यय भी, साधन अगर है ही आपके पास, मतलब पैसा आपके पास है ही, तो आपको खर्च करने की तत्परता भी होनी चाहिए। चलिए अगला है, मांग एवं कीमत में कौन सा संबंध होता है? मांग और कीमत में विपरीत संबंध होता है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। मांग और कीमत में कौन सा संबंध होता है? तो मांग और कीमत में विपरीत संबंध होता है। अगला है, देखिए मांग अगर बढ़ जाएगा, देखिए मांग अगर बढ़ जाएगा, मांग बढ़ेगा मांग बढ़ेगा, इसका मतलब है कीमत में कमी आई है। अगर कीमत बढ़ेगा तो मांग में कमी आएगी। सपोज कीजिए अगर चीनी का मूल्य अगर अभी अगर छियालीस रुपये किलो है और इस यहीं पे आप चीनी का दाम कर दीजिए नब्बे रुपये के जी, अब क्या होगा? तो चीनी का आप यूज क्या कीजिएगा, मांग क्या होगा, कम हो जाएगा, क्योंकि कीमत क्या हो गया, बढ़ गया है। और छियालीस का है, अगर इसको यहाँ पे चौबीस कर दिया जाए तो क्या होगा, दाम कम हो गया तो मांग क्या होगा, बढ़ गया। तो प्राइस जैसे ही कमेगा मांग बढ़ेगा, मांग कीमत बढ़ेगा मांग घटेगा। तो मांग और कीमत में विपरीत संबंध होता है। अगर आप लोगों को अच्छा लगता हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। किसी भी टॉपिक में डाउट होता है तो आप अपना डाउट कमेंट में रखिए। तीसरा प्रश्न है, गेंद एवं बल्ला किस मांग का उदाहरण है? गेंद और बल्ला किस मांग का उदाहरण है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा संयुक्त मांग। देखिए गेंद और बल्ला दोनों साथ साथ नीड होता है। आप खेलने के लिए ग्राउंड्स में चले गए, गेंद है ही नहीं, बल्ला आपके पास है, तो काम चलेगा? नहीं चलेगा, क्योंकि आपको गेंद और बैट दोनों की आवश्यकता है। तो इसलिए इनको हम लोग बोलते हैं संयुक्त मांग। आगे है वस्तु की पूर्ति एवं उसकी कीमत में संबंध होता है। वस्तु की पूर्ति एवं उसकी कीमत में संबंध होता है, तो ये सीधा संबंध होता है। वस्तु की पूर्ति और कीमत में सीधा संबंध होता है। वस्तु की पूर्ति और कीमत में कौन सा संबंध होता है? सीधा संबंध होता है। चलिए अगला जो चैप्टर है, अगला चैप्टर है मांग की लोच एवं उसकी माप। मांग की लोच एवं उसकी माप, ये चैप्टर है चौथा, और हम लोग अब चौथा चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। चलिए तो इसका पहला जो प्रश्न है वो है मांग की लोच, ऑप्शन ए कीमत का आनुपातिक परिवर्तन या मांग का आनुपातिक परिवर्तन, मांग का आनुपातिक परिवर्तन और कीमत का आनुपातिक परिवर्तन। कीमत का अनुपातिक परिवर्तन बट्टा मांग का अनुपातिक परिवर्तन, मांग का अनुपातिक परिवर्तन बट्टा कीमत का अनुपातिक परिवर्तन, कीम, तीसरा कीमत का परिवर्तन बट्टा मांग का परिवर्तन, डी मांग का परिवर्तन बट्टा कीमत का परिवर्तन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा मांग का अनुपातिक परिवर्तन, मांग का अनुपातिक परिवर्तन बट्टा कीमत का अनुपातिक परिवर्तन। चलिए दूसरा प्रश्न है, एक मांग वक्र के विभिन्न बिंदुओं पर मांग की लोच, एक मांग वक्र के विभिन्न बिंदुओं पर मांग की लोच, तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। एक मांग वक्र के अलग अलग बिंदु पर मांग का जो लोच होता है वो अलग अलग होता है। आगे है मांग की आरी लोच, <clears throat> cross elasticity elasticity of demand को वैज्ञानिक व्याख्या का श्रेय है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा रॉबर्ट ट्रिफिन को। यानी कि मांग की आरी लोच की वैज्ञानिक व्याख्या किसने किया, तो रॉबर्ट ट्रिफिन ने। चलिए चौथा प्रश्न है, विलासिता की वस्तुओं की मांग की लोच होती है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत भी महत्वपूर्ण है, बीबीए में आप इसको नोट करिए। विलासिता की वस्तुओं की मांग की जो लोच होती है वो होती है अत्यधिक लोचदार, ठीक है, ये बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। अगला है, जब किसी वस्तु की मांग में अनुपातिक परिवर्तन उस वस्तु की कीमत में अनुपातिक परिवर्तन से कम होता है, ठीक है, अनुपातिक परिवर्तन से कम होता है, तो ऐसी दशा में मांग, तो ऐसी दशा में जो मांग होता है वो होता है बेलोचदार, ठीक है। जब किसी वस्तु की मांग में अनुपातिक परिवर्तन उस वस्तु की कीमत में अनुपातिक परिवर्तन से कम हो जाता है, तो ऐसे परिवर्तन को बेलोचदार हम लोग बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला जो चैप्टर है छठा होगा, ठीक है, नहीं पांचवा चैप्टर होगा। पांचवा चैप्टर है मांग पूर्वानुमान। अगला चैप्टर कौन सा है, मांग पूर्वानुमान। चलिए तो इसका भी, भी है, हम देख लेते हैं क्या है। पूर्वानुमान का मुख्य आधार क्या है, पूर्वानुमान का मुख्य आधार क्या है। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है पर्याप्त सूचना, दूसरा ऑप्शन है विपणन अंग, चौथा वैज्ञानिक आधार और चौथा है जानकारी। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा विपणन अंग। पूर्वानुमान का मुख्य आधार है विपणन अंग। चलिए दूसरा है मांग का अर्थ है, मांग का अर्थ है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा अनिश्चित अवधि। मांग का अर्थ क्या है, अनिश्चित अवधि। मांग का अर्थ है अनिश्चित अवधि। चलिए पूर्वानुमान की विधि में पाई जानी चाहिए, पूर्वानुमान की विधि में पाई जानी चाहिए, तो जटिलता, शुद्धता, विश्वसनीयता, तो अशुद्धता इसका सही उत्तर होगा। पूर्वानुमान की विधि में पाई जानी चाहिए तो अशुद्धता। चलिए चौथा प्रश्न है, किसके अनुसार विक्रय पूर्वानुमान का आशय भावी बाजारों में कंपनी के भाग का पूर्व निर्धारित निर्धारण करने से है? क्या है? किसके अनुसार विक्रय पूर्वानुमान का आशय भावी बाजारों में कंपनी के भाग का पूर्व निर्धारण करने से है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा रेमंड विलस। चलिए छठा चैप्टर के तरफ चलते हैं। छठा चैप्टर जो है वह है उत्पादन एवं उत्पत्ति के साधन। उत्पादन एवं उत्पत्ति के साधन। तो इससे पहला प्रश्न बनता है, उत्पादन कौन सी आर्थिक क्रिया है? उत्पादन जो है कौन सी आर्थिक क्रिया है? तो उत्पादन जो है द्वितीय आर्थिक क्रिया है। दू, दूसरा प्रश्न, अर्थशास्त्र में उत्पादन का क्या मतलब है? अर्थशास्त्र में उत्पादन का क्या मतलब है? तो उत्पादन का मतलब होता है अर्थशास्त्र में उसमें उपयोगिता का सृजन करना। अर्थशास्त्र में उत्पादन का अर्थ होता है उसमें उपयोगिता का क्या करना, सृजन करना। सृजन मतलब होता है बनाना, निर्माण करना। तीसरा प्रश्न है, भूमि उत्पत्ति का कैसा साधन है? भूमि उत्पत्ति का कैसा साधन है? तो भूमि उत्पत्ति का निष्क्रिय साधन है। भूमि उत्पत्ति का कैसा साधन है? तो भूमि उत्पत्ति का निष्क्रिय साधन है। भूमि उत्पत्ति का कैसा साधन है? तो निष्क्रिय साधन है। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है? उत्पत्ति का साधन नहीं है। तो सूर्य का प्रकाश जो है उत्पत्ति का साधन नहीं है। मतलब भूमि, पूंजी, श्रम, ये सब उत्पत्ति का साधन है। तो चलिए अभी इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द एक और वीडियो अपलोड होगा जिसमें सारे बुक को हम कवर कर लेंगे। उसके बाद फिर थ्योरी को डिटेल्स में समझाएंगे। आप लोगों को अच्छा लगा हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, इसे आगे फॉरवर्ड करें। Thank you.